नमस्कार आप सभी को finovations.com की तरफ से दिवाली की हर्दिक शुब कामना है I hope कि इस दिवाली को आप बहुत enjoy कर रहे होंगे और इसी मोके पर हम आपके लिए कुछ खास लेकर आए है तो 22 October यानी Sunday से हम Investment Instruments जैसी कि Stock Market और Mutual Fund पर कुछ अलग-लग lecture series शुरू करने जा रहे है जहाँ पर हम एक sequence में यानी chapter wise topics कवर करेंगे और आपको step by step उन series से related सारे topics समझाएंगे जिससे आपको सब कुछ आसानी से समझाएगा तो पहली lecture series Stock Market Beginners के लिए है इस lecture series का नाम है Beginners Guide to the Stock Market जिसमें हम Stock Market से जुड़े वो सारे topics आपको सिखाएंगे जो किसी भी beginner को जानना बहुत जरूरी है तो इस पहली lecture series को स्टार्ट करने के पीछे हमारा यही मकसद है कि जो लोग Stock Market में नए है उन्हें Stock Market शुरूआत से सिखाया जाए और कोई भी वेक्ति अगर Stock Market सिखना चाता है या सिखना चाती है तो वो इस series के जरिए आसानी से Stock Market Investment के बारे में सिख सके बहुत सारे लोग सोचते हैं कि Stock Market बहुत complex है जबकि ऐसा नहीं है और इस lecture series के जरिए हम आपको सारी चीज़े simplify करके बताएंगे तो इस पहली lecture series में यानि Beginner's Guide to the Stock Market में हम 10 chapters कवर करेंगे तो चलो देखते हैं कि कौन-कौन से chapters हमारी इस पहली lecture series में कवर होंगे फर्स चाप्टर में हम Investment और Inflation के बारे में बात करेंगे और ये भी समझेंगे कि Investment करना क्यों जरूरी है इस चाप्टर को हम 22 October को कवर करेंगे सेकंड चैप्टर में हम Financial Market और उसके structure को समझेंगे इस चैप्टर के दो parts रहेंगे जिने हम 29th October को कवर करेंगे थर्ड चाप्टर में हम Stock Market की History के बारे में बात करेंगे कि Stock Market क्यों और कैसे start हुआ इस चैप्टर को हम 5 November को कवर करेंगे 4th चैप्टर में हम Shares और Investors के Types के बारे में बात करेंगे इस चैप्टर के भी दो parts रहेंगे जिने हम 12 November को कवर करेंगे पाच्वे चैप्टर में हम Stock Market से जूड़ी Terms जैसी की Sensex, Nifty, Bulls, Beers, Liquidity, Leverage और इन जैसी और भी कई Terms को समझेंगे इस चैप्टर के 4 से 5 parts रहेंगे जिने हम 19 और 26 November को कवर करेंगे 6th चैप्टर में हम Money Control या किसी और App पर Stock Yots कैसे पढ़ते हैं और वहाँ पर दी हुई अलग-अलग Terms जैसे की Volume, Bid Price, Offer Price, Volume Weighted Average Price, etc. इनका मतलब समझेंगे इस चैप्टर को हम 3 December को कवर करेंगे 7th चैप्टर में हम Demet Account और Trading Account के बारे में समझेंगे जैसे की Demet Account और Trading Account कैसे काम करता है Shares Buy or Sell कैसे करते हैं कौन-कौन से Types के Orders होते हैं Shares Buy or Sell करते वक्त कौन-कौन से Charges और Taxes लगते हैं इन जैसे और भी कुछ Topics को हम कवर करेंगे इस चैप्टर के पास से 6 Parts रहेंगे जिने हम 10 और 17 December को कवर करेंगे 8th चैप्टर में हम Shares की Settlement Process को समझेंगे इस चैप्टर को हम 24 December को कवर करेंगे 9th चैप्टर में हम Stock Market से मिलने वाला जो Profit है उस पर लगने वाले Tax के बारे में बात करेंगे 9th चैप्टर को हम 31 December को कवर करेंगे और 10th यानि Last चैप्टर में हम Trading और Investing Analysis के Types और Philosophies के बारे में बात करेंगे इस चैप्टर को भी हम 31 December को ही कवर करेंगे इस सीरीज में हम जो चैप्टर कवर करने जा रहे है उन में से कई चैप्टर के Suggestions आप में से ही बहुत सारे Finnovators ने भेज़े है अगर आपको लगता है कि कुछ और Topics इसमें आड़ करने चाहिए तो आप हमें 8055-835-835 इस नंबर पर या हमारे Facebook पेज पर अपने सुजाओ दे सकते हो अगर आपको Stock Market के Basics के बारे में सब कुछ पता है तो आप बस थोड़ा वेट करिए क्योंकि जल्दी हम आपके लिए कुछ और Lecture Series ला रहे है और हाँ हमरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और इस Bill बटन पर भी जरूर क्लिक करिए ताकि आप इस Lecture Series के सारे Lectures सबसे पहले और Sequence में देख सको और आने वाली Lecture Series के बारे में अपडेट रह सको